Hey guys, welcome back to my channel तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ 10 trending fonts जो मैंने भी अपने design में use किये हैं तो ये fonts बहुत new है and different है जो मैं आपके साथ आज share करने वाली हूँ जिससे आप भी इस आरे fonts अपने design में use कर सकें कुछ new fonts अपने design में use कर सकें तो मैं आपको 5 cent serif fonts बताऊंगी and 5 serif fonts बताऊंगी तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें मैं आपको website भी बताऊंगी जहां से आप ये सारे fonts फ्री में download कर सकते हैं और आपको किसी दूसी साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है ये की website से आप ये सारे fonts डाउंडोड कर सकते हैं So let's start तो fonts बहुत जादा important role play करते हैं हमारे design में जिसके डर की वज़े से हम कभी-कभी same font यूज करते हैं हम अपने design में भले ही चाहे वो logo design हो या social media design हो हम same font यूज करते हैं अपने design में कि बहुत जादा गलत है हमें अपने design में थोड़े experiment करने होते हैं हमें अपने fonts के साथ थोड़े experiment करने होते हैं हमें new fonts ट्राय करने होते हैं जिससे हमारा design थोड़ा और enhance होके आए same font यूज करना हर design में बहुत जादा गलत है तो ये जो 10 fonts हैं completely new fonts हैं मैंने personally अपने design में भी use करे हैं तो सबसे पहले मैं आपको 5-sen serif fonts बताऊंगी and then 5-senif fonts बताऊंगी तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 5-sen serif fonts के बारे में First font is Cool Vertica तो ये एक pure display font है अगर आप देखेंगे इस font को तो ये font आप poster में use कर सकते हैं As well as आप logo design में भी इसको use कर सकते हैं अगर आप video editor हैं आप video editing करते हैं तो आप video title के लिए इस font को बहुत अच्छे से use कर सकते हैं Second font है LDWIP तो आप इस font को sports poster के लिए use कर सकते हैं अगर आप poster बना रहे हैं आप कोई magazine cover बना रहे हैं तो as a headline ये font आपका बहुत अच्छे से जाएगा As a headline आप इस font को use कर सकते हैं Third font है Outer Sense तो अगर आप इस font को देखेंगे मैंने इस font को काफी variety में use किया है मैंने इसको logo design में use किया है मैंने invitation design में use किया है इस font को आप अगर book के लिए देखेंगे इस font को तो book पे भी ये काफी अच्छे से जाएगा magazine में ये जा सकता है game poster के ओपर भी ये काफी अच्छे से जाएगा font आप इसको काफी variety में use कर सकते हैं इस font को Fourth font है Apollo तो आप इस font को logo design में use कर सकते हैं logo design में ये बहुत अच्छे से present हो सकता है आप इसे as a heading use कर सकते हैं as a heading भी बहुत अच्छे से ये जाएगा fifth font है libel suit तो आप इस font को web graphics के लिए use कर सकते हैं अगर आपको game से related कोई graphics बनाने हैं आप उसमें use कर सकते हैं logo design में use कर सकते हैं poster design में भी आप इस font को use कर सकते हैं तो मैं आपको five cent serif fonts बता चुकी हूँ आप बात कर लेते हैं five serif fonts के बारे में so if you guys know literature font family आज़ बहुत जादा trend में हैं ये fonts हम branding और logo में बहुत जादा देख रहे हैं आज़कल तो ये five fonts जो मैं आपको बताने वाली हूँ serif fonts ये बहुत beautiful font हैं ये आप अपनी branding में use कर सकते हैं आपको serif logo design करना है आप उसमें use कर सकते हैं तो बात कर लेते हैं five serif fonts के बारे में तो ये five serif fonts जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये specially for branding है आप branding में बहुत अच्छे से use कर सकते हैं ये काफी beautiful fonts हैं तो first font की बात करूँ तो first font है Galien तो काफी beautiful font है आप इसको अपनी branding logo design में काफी अच्छे से use कर सकते हैं second font is later locks तो later locks एक लिगी है चाह सारे font family से बिलोंग करता है तो ये भी काफी beautiful font है branding में बहुत अच्छे से जाएगा branding में use कर सकते हैं आप इस font को third font है Bruno तो Bruno एक ऐसा font है आप इसको काफी ways में use कर सकते हैं मैंने भी इस font के साथ काफी experiment किया है मैंने इस font को fashion magazine के लिए use किया है मैंने इस font को logo design में use किया है branding में तो किया ही किया है मैंने invitation wedding invitation के लिए भी use किया इस font को तो ये काफी ways में use किया है मैंने इस फॉन को तो आप भी इसे इस वे में यूज कर सकते हैं लोगो डिजाइन में यूज कर सकते हैं फैशन मैगजीन में यूज कर सकते हैं तो मैं आपको 10 fonts बता चुकी हूँ, उनके uses भी बता चुकी हूँ, कि आपको कहां और कैसे use करें उन fonts को, तो अब बात कर लेते हैं, कि आप ये सारे fonts हरसल फ्री कहां से डाउनलोड करें, वेबसाइट कौन सी है, जहां से आप ये सारे fonts फ्री में और easily डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कहीं उदर उदर जाने की जरुवत नहीं, एक ये वेबसाइट पे आपको ये सारे fonts मिल जाएंगे, तो वेबसाइट नेम इस thefont.com, तो यहां से आप जाके सारे fonts एजिली डाउनलोड कर सकते हैं, और उनको यूस कर सकते हैं, तो फॉन से रिलेटेड मैंने और भी वीडियो अपनी बनाई वी हैं, आपको कोई confusion है font से related, कोई भी doubt है, आप वो मेरी वीडियो जाके चेक कर सकते हैं, मैंने font playlist बनाई हुए हैं, आप वहाँ पे जाके मेरी सारी font वीडियो चेक कर सकते हैं, so this is it guys, I hope ये वीडियो आपके लिए helpful रहे, I hope ये वीडियो आपके पसंद आए, ये वीडियो आपको पसंद आए, please comment section में comment करके मुझे जरूर बताएं, कोई आपका doubt है, कोई भी confusion है, आप मुझे comment section में comment करके पूछ सकते हैं, इस वीडियो को like करें और मेरे चानल को subscribe करें, bye guys!